हुआ हाई है हैट हैalah फ्रेंड्स गूड्मानिंग कैसे हैं आफ सब मैं आज आप लोगों को अपना ज्वेलरी कलेक्षिन दिखाने वाली हूं जोकी मैं आज एहरिंग दिखाने वाली आप लोगों को कि कौन-कौन से एरिंग्स है मेरे पास गोल्ड के तो चलिए एक एक करके मैं आप लोग को दिखाती हूं अपको यह देखिये यह वाला यह गोल्ड का है और यह मेरे मेरे हस्बेंड ने मुझे दिलाया था ये वाला दिख रहा है आप लोगों को ये देखिए तो ये मेरे हस्बेंड ने दिलाया था मुझे एनिवर्सरी पे फरस्ट एनिवर्सरी पे दिलाया था मुझे तो देखिए ये मैं इस तरीके से है ये काफी बरा-बरा सा लगता है का देखिए पास से आप लोगों को इसकी डिजाइन दिखा देती हूँ मैं ये पूरा एक नेकलेस का सैट का है और बहुत ही सुन्दर लगता है पहने पर और नेक्स्ट में दिखाती हूँ और नेक्स्ट ये वाले हैं ये भी गोल्ड के हैं और फ्रेंड्स ये चोटे-चोटे हैं तो तुम्हें काफी अच्छे लगते हैं कहीं पूजा पार्ट वगेरा में ये पहन लेती हूँ आपको हाथ में लेका दिखाती हूँ कि इस टाइब की डीजाइन है इनकी ये देख सकते हैं और बहुत ही सुन्दर से डिजाइन एकदम छोटे से लेके बढ़ेता कैसा तीन तीन लटकन लगी हूई है इसमें बहुत ही सुन्दर लगती है देख सकते हैं आप पहनने पर और भी ज्यादा अच्छे लगते मैंने बहुत कम पहनती हूं क्योंकि जादा भारी-बारी मैं पसंद नहीं करती हूं तो यह देख सकते हैं बहुत ही सुन्दर लगते हैं पहनने में और इंग में थोड़ी सी लटकाने तो काफी अच्छे लगते हैं पूजा पाट वग्यरा में पहन लेती हूं या कहीं थोड़ा सा घुमने जाना देता तब पहन लेती हूं तो हो गया second वाले और नाग्स्ट में दिखाती हूं ये वाले हैं next ये एडी के हैं American diamond के हैं है Gold के ही लेकिन इसमें American diamond लगा हुआ है ये देखिए पास दिखाती हूं आप इसमें American Diamond है यह देखिए बहुत ही सुन्दर इनके शाइनिंग है यह मेरे हजबन चाइना गए थे वहां से लेकर आये थे मेरे लिए तो यह काफी सुन्दर लगते हैं यह देख सकते हैं आप इनका वैसे की वैसे ही है इन्हें मैं डेली उज में पहनती हूं घर में अधिकतर आप लोगोंने मेरे वीडियो में देखा होगा मैं इन्हें ही पहने रहती हूं तो यह मुझे काफी लाइट वेट हैं और काफी अच्छे लगते हैं और इनके शाइनिंग ऐसे ही बलकरार रहती है अमेरिकन डायमंड की और बहुत ही अच्छे लगते हैं मुझे यह काफी यह देख सकते हैं इन्हें मैं अभी एक बार भी नहीं पहना है सिर्फ लाई थी तभी ट्राइ किया था और अभी कभी मोका ही नहीं पड़ा पहनने का तो यह देखिए इसकी डिजाइन भी बहुत सुंदर है थोड़ी सी लटकन है चांद वाली डिजाइन है इनकी देख सक पहने पर और नेक्स डिजाइन यह वाली है और आधा इस अक्वित समय चुक्थ कली कमने का वी और किसस to Bakश्चितन पाहना है इस अर्ले के बिलब दो Неजय का वैंतर अरु में आधे। इन्हें साफ नहीं किया असल में मैंने साफ कर लूँगी तो वैसे की वैसे ही हो जाएंगे ये तो बहुत ही सुन्दर लगते हैं छोटे से हैं ज़्यादा बड़े भी नहीं है ज़्यादा छोटे भी नहीं है तो मीडियम साइज के हैं इन्हें मैं कभी कभी घर में भी डेली उसमें पहन लेती हूँ पर इसका पैच क्या है थोड़ा सा ढीला हो गया था इसलिए मैं कभी अब ज़्यादा पहन नहीं पाती हूँ तो इसमें पैच लगवाना है सिर्फ मुझे और बहुत ही सुद्र लगते हैं यह देख सकते हैं इन्हें नजदिक से दिखाती हूँ मैं आप लोगों को बहुत ही सुद्र लगते हैं यह और नेक्स्ट है और नेक्स्ट है यह जुमकी जो कि काफी heavy है इसे मैं हाथ में लेकर दिखाती हूँ आप लोगों को तो friends ये है जुमकी जो कि काफी heavy है वो पहनने पर बहुत भारी है इसी में कभी कभी आर पहनती हूँ ये नई की नई है एकदम जस्ट बनवाई है इने तो अभी बनवाई है इने मैंने ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है और बहुत ही सुन्दर लगती है पहनने पर देख सकते हैं आप heavy है बहुत heavy है ये तो मैं इने कभी कभार पहनती हूँ कभी कभार के अभी पहनी ही नहीं है एक बार ही पहनी थी सिर्फ दिवाली पर और ये देख सकते हैं काफी heavy है ये और इनकी डिजाइन काफी अच्छी लगी मुझे पहले मैं थोड़ी छोटी ले रही थी पर ये वाली मुझे ज्यादा पसंद आई थी थोड़ा सा बड़ा साइस क्योंकि फेस पर थोड़ा सा बड़ा बड़ा अच्छा लगता है कभी कभार पहलने पर शादी वगरा में शादी पार्टी में तो ये देखिए काफी अच्छी लग रही है आप लोग बताई का कैसी लग रही है मुझ पर अगर आप लोगों को पसंद आई यो तो प्लीज मेरे कमेंड बॉक्स में कमेंड करके बताईए कि मेरा एरिंग क्लेक्शन आपको कैसा लगा अभी और भी यह मैं दिखाती हूँ छोटे एरिंग कराभी है तो यह आपको कैसी लगी प्लीज कमेंड करके ज़रूर बताईए पर यह इनका यहां से गोल है और इन्हें बस इसा पैट जैसा फसाना रहता है वह बहुत इसंदर लगते हैं तो यह डेली उसके लिए लेकर आई थी में पर अभी इन्हें ज्यादा पहना नहीं है मैंने दो-तिन बार पहना है तो बहुत इसंदर लगते हैं गर्मियों के पहने वाले हैं यह गोल्ड के यह बताती हूं मैं आप लोगों को यहां पर मेरे यहां कान में छेद है जो कि मैं बहुत टाइम से पहना नहीं है इसलिए दुखते हैं कभी-कभी इसलिए मैं पहनती नहीं हूँ इसमें ब्लैक कलर का डायमंड लगा हुआ है मैं दिखाती आपको Chyote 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 Gap को बहुत ही चोटे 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 ठीच तो यह काफे अच्छे लगते हैं मुझे पर यह मैं कान दुखने लगते हैं कि पहनने पाती हूं भी अमेरिकन डायमंड वाले हैं यह देख सकते हैं बिलकूल एक डायमंड लगा हुआ है बागी पूरा सोने का है यह आप लोगों को दिख रहे होंगे दोनों एक साथ करके दिखाती हूं बहुत ही बारिक से हैं तो यह देखिए अमेरिकन डायमेंड है इनमें और गोल्ड का है पूरा यह तो यह लाइट वेट है गर्मियों के टाइम पर कभी कवेर पहन लेती हूं मैं क्योंकि गर्मियों में हैवी नहीं पहना जाता मुझे यह देख सकते हैं और ऐसे ही एक साथ और है पर उसमें थुड़ा चोटा डायमेंड लगा हूआ है यह देखिए यह तो यह मेरे उपर वाले चेद में जो है ना कान के ऊपर एक और चेद है मेरे तो उसके उपर पहनने पर बहुत ही सुंदर लगता है तो यह में उपर साइट पहन लेती हूँ कभी कभा यह देखिए इसमें भी अमेरिकन डायमेंड लगा हूआ है और पूरा गोल्ड का है और फेंड्स मैंने और भी जोल्री के कलेक्शन मेरे अपने चैनल पर डाले हुए हैं आप लोग जाकर देख सकते हैं मेरे चैनल पर और भी सर्च करके या फिर मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बाक में डाल दोंगी उसमें देख सकते हैं और भी मैं नेक्स ड्वेलरी कलेक्शन लेकर आऊंगी आप लोगों के लिए बहुत ही जल्दी लेकर आने वाली हूँ तो प्लीज मैरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट कर दिया कीजिए तो मुझे भी काफी अच्छा लगता है आप लोग कमेंट करते हैं तो और मैं नहीं चीज़े आप लोग के लिए लेकर आऊंगी अभी पायल कलेक्शन पे मुझे दिखाना है सारा पायल कलेक्शन अभी मैंने दिखाया नहीं है बहुत ही दो-तिन पायल कलेक्शन लेकर आऊंगी और गोल्ड के बैंगल्स और गोल्ड के कंगंज होते हैं वह भी मैं नेक्स्ट में लेकर आऊंगी तो आप लग बने रहेगा मेरे चैनल पर और एक लाइक ज़रू कर दिजिए गा मिलते हैं नेक्स्ट प्रिटो में तबसकोए ले खायं।